नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exodus of Kashmiri Hindus के बारे में। जो Kashmiri Pandits थे, जिस प्रकार से 1990s में उनको कश्मीर वैली से निकाला गया था, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और इसका मेन कारण यह है क्योंकि अभी रिसेंटली आप देखिए तो बहुत बात हो रही है इसके बारे में, और जो एक फिल्म है द कश्मीर फाइल्स विवेक अग्निहोत्री की, ये एक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया जाएगा ऑन इलेवेंथ मार्च। और आपको ये भी पता है कि ट्वेंटी सिक्स मार्च को ये रिलीज होना था, लेकिन इसको डिले कर दिया गया था। इनफैक्ट अभी ये खबर ये भी आ रही थी कि बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर एक प्ली डाला गया था, अर्जी डाली गई थी कि जो कश्मीर फाइल्स है इसको यहाँ पर डिसमिस, मतलब कि ये रोक दिया जाए फिल्म आने से, लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट ने उसको डिसमिस कर दिया है। इलेवेंथ मार्च को ये फिल्म जो है वो आपकी आ रही है। तो इसके जो हर एक पहलू है, मतलब कि 1990 में, इनफैक्ट आप ये पोस्टर में देखो तो नाइनटीन्थ जनवरी 1990 यही वो डेट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके पहले क्या हुआ था, इसके पहले का जो दशक था वो क्या था, उसके बाद क्या हुआ, जो रिटर्न है Kashmiri Pandits का, उसके बारे में हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, studyiq के प्लेटफॉर्म पर ऐप हो, वेबसाइट हो, वहां से आप जितने भी कोर्सेज लेंगे, यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, हर एक कोर्स आपको मिल जाएगा। और आप इसके मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए यूज कर सकते हैं कूपन कोड अंकित 33, और यहाँ पर आपको फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा कई सारे और भी कोर्सेज हैं जैसे स्टॉक मार्केट, वो भी आप ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आपको मिल जाए। तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। और इंट्रोडक्शन में बेसिकली अगर आप देखोगे ना तो करीब 30 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। मैंने आपको बताया ना नाइनटीन्थ जनवरी 1990 वो जो डेट है, उसके बाद से करीब 30 साल से ज़्यादा हो चुके हैं जो Exodus हुआ था, जिस प्रकार से बड़ी मात्रा में Kashmiri Pandits को निकाला गया था। और आपको पता है कि कश्मीर वैली में वो माइनॉरिटी में थे वहाँ पर, और साथ ही साथ ये जो पूरा दौर चला है, जो जिस प्रकार से जिस सर्कमस्टेंसेज में उनको निकाला गया है बिटवीन जनवरी एंड मार्च 1990, मतलब स्टार्ट हो गया था आपका नाइनटीन्थ जनवरी के बाद से, और ये पूरा मार्च अप्रैल तक ये पूरा आपको देखने को मिलेगा। तो इसको लेकर काफी ज्यादा डिबेट होता रहता है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे ना तो जो पॉलिटिक्स शेप हुई है उसके बाद से, यहाँ पर जिस तरह से अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी सामने निकल कर आई हैं, तो इसके बारे में डिबेट होता रहता है। ऐसा लगता है कई बार जो हिंदू मुस्लिम पोलराइजेशन है उसका काफी हद तक जो जड़ अगर आप देखोगे ना तो इसके बारे में भी काफी चर्चा होती है। तो ये काफी एक प्रकार से डिबेटेबल मुद्दा रहा है। तो इसको हम थोड़ा सा अच्छे से समझें उसके पहले हमें समझना होगा कि इसका बैकग्राउंड क्या था, क्योंकि कोई भी चीज़ जो होता है ना वो किसी ना किसी बैकग्राउंड के तहत ही आपको देखने को मिलेगा, अचानक से कोई चीज़ें नहीं हो जाती हैं। 1980 से लेकर 1990 के बीच में क्या था, ये पिछला 10 साल क्या था, वो आपको समझने की आवश्यकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे चर्निंग हो रहे थे, कश्मीर के अंदर बहुत सारे बदलाव हुए थे, जिसकी वजह से अल्टीमेटली ये इवेंट देखने को मिला था। सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो 1982 में जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, आज के डेट में आपने देखा होगा ना, जो फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला जिनकी पार्टी है ये नेशनल कॉन्फ्रेंस, उनके मतलब फारूक अब्दुल्ला की जो पिताजी हैं शेख अब्दुल्ला, नेहरू जी के टाइम से चलते आ रहे थे, काफी अच्छे फ्रेंड थे शेख अब्दुल्ला नेहरू जी के। तो फाइनली 1982 में उनकी मृत्यु हो जाती है और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो पार्टी है उसका बैटन जो है वो फारूक अब्दुल्ला के पास आ जाता है। फारूक अब्दुल्ला इलेक्शन जीत जाते हैं 1983 में उसके बाद जो दो साल के बाद एक काफ़ी बड़ा इनफैक्ट यहाँ पर मिस्टेक भी बोला जाता है, या फिर जो कहिए ज़्यादातर एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जिस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उनकी सरकार को तोड़ दिया गया था, कहने का मतलब उस समय राजीव गांधी की सरकार आ गई थी 1985 में, और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी है जम्मू कश्मीर के अंदर, वहां पर क्या थे कि कुछ होते हैं ना, कुछ पार्टी के अंदर ही रेबेलियन लीडर होते हैं, डिसेंडेंट डिसिडेंट होते हैं, जैसे उसमें से एक थे गुलाम मोहम्मद शाह, उनको यहां पर क्या किया जाता है, चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के। और क्योंकि ये जो होता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट इतना बड़ा ये डिसीजन ले लेती है और सबको एक प्रकार से पता ही होता है कि सेंटर के द्वारा ये सब कुछ किया गया है, फारूक अब्दुल्ला के चीफ मिनिस्टर पद से हटा दिया गया है, लोगों में नाराजगी स्टार्ट हो जाती है और काफी डिस डिसअफेक्शन हो जाता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी उस समय से आपको बड़ी मात्रा में देखने को मिलेगी और आगे चलकर ये काफी बड़ा विकराल रूप ले लेती है। और इसी की वजह से जब ये पूरा चीज हुआ उसके बाद से एक जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो और ज्यादा एक्टिव हो जाता है, इसका नाम था jammu and Kashmir liberation front, ये आपका एक्टिव हो जाएगा। इसके अलावा एक और जो फ्यूल डालने का काम किया था उस समय वो ये था कि 1984 में एक मिलिटेंट लीडर था मकबूल भट्ट, उसको उसको फांसी की सजा दे दी जाती है, हैंग कर दिया जाता है। तो ये ये सारे कॉम्बिनेशन अगर आप देखोगे ना तो अल्टीमेटली ऐसा लग रहा था कि कुछ ना कुछ बड़ा होने वाला है कश्मीर में उस समय, क्योंकि लगातार ये लोग एक्टिव होते जा रहे थे, जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है। 1986 में आप वापस से देखिए, यहाँ पर जो राजीव गांधी हैं उनके द्वारा एक और बड़ा कदम लिया जाता है, जिसकी वजह से अगेन काफी बड़ा बदलाव आपको पूरे पॉलिटिकल सिस्टम में देश के अंदर देखने को मिलेगा, और वो था बाबरी मस्जिद जो है उसके ताले को खोल दिया जाता है। मतलब कि मैं बहुत ज्यादा पीछे नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको याद होगा जो शाह बानो वाला पूरा केस हुआ था उसमें कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा था कि जो राजीव गांधी की सरकार है वो मुस्लिम्स का ज्यादा पक्ष ले रही है, तो उसको काउंटर, उसको बैलेंस करने के लिए कहीं ना कहीं राजीव गांधी ने जो, जो बाबरी मस्जिद है उसके ताले को खोल दिया और हिंदू को ऑफर कर दिया आप प्रेयर जाकर वहां पर कर सकते हो, जिसकी वजह से अगेन यहां पर काफी कंटेंशियस पूरा मामला हो गया था। और वो जो पूरा मुद्दा है वो कश्मीर में भी फै-, फैला एक प्रकार से। और इसी की वजह से क्या हुआ, जैसे कि अनंतनाग उस समय जो कांग्रेस लीडर है मुफ्ती मोहम्मद सैयद, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी थी और वहां पर कई सारे जो हिंदू टेम्पल्स हो गए, शॉप्स हो गए, प्रॉपर्टीज हो गए Kashmiri Pandits के, वो यहाँ पर लूटे जा रहे थे, तोड़े जा रहे थे, और ये सारा ब्लेम कहीं ना कहीं जो सेपरेटिस्ट हैं उनके ऊपर देखने को मिल रहा था। मतलब थोड़ा थोड़ा आपको देखने को समय मिलेगा कि बिल्डअप हो रही थी चीजें, अटैक छोटे लेवल पर हो रहा था लेकिन चीजें हो रही थी। और लोगों का भी गुस्सा था कि ये जो शाह, जो मोहम्मद शाह की जो सरकार है, चीफ मिनिस्टर बनाया गया था, लोग उनसे नाखुश थे। और इसी को देखते हुए फाइनली वापस से राजीव गांधी ने जो अपना डिसीजन है उसको करेक्ट किया और वापस से जो फारूक अब्दुल्ला है उनको चीफ मिनिस्टर यहां पर बना दिया। अब यहां पर एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से लोगों में और ज्यादा आक्रोश आ गया था कश्मीर के अंदर, वो ये था कि 1987 में इलेक्शन होता है राज्य का, ठीक है, और वो इलेक्शन ऐसा इलेक्शन था जिसमें साफ दिख रहा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कहीं ना कहीं गड़बड़ी की जा रही है, वहां पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट किया जा रहा है और गलत इलेक्शन तरह किया जा रहा है। और इसी की वजह से यहाँ पर क्या होता है कि जानबूझकर जो अब्दुल्ला है, फारूक अब्दुल्ला, उनकी सरकार बनवा दी जाती है और ये पूरी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर रहते हैं। एक प्रकार से आप कहिए जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट थी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती थी कि हम चाहते हैं कि हमारी सरकार वहां पर एक प्रकार से बनी रहे, और ये देखते हुए जो मिलिटेंट्स हैं वो उनको अपर हैंड मिल जाता है, क्योंकि लोगों की सहानुभूति भी मिलिटेंट्स के साथ धीरे धीरे आने लगती है। तो ये काफ़ी बड़ा टर्निंग पॉइंट बताया जाता है। जिस प्रकार का इलेक्शंस कंडक्ट कराया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के वॉच में, ये बहुत गलत हुआ था, ऐसा लोगों का कहना है। और 1989 में फाइनली आप देखोगे ना तो चीज़ें एकदम सर से ऊपर निकल जाती, पानी जो है ना वो सर से ऊपर निकल जाता है। यहाँ पर जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन मैंने आपको बताया था, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जो है, वो क्या करता है, मुफ्ती सैयद की जो डॉटर हैं उनको यहाँ पर अगवा कर लेता है, ठीक है, उनको और किडनैप कर लेता है। और ये एक प्रकार से कह सकते हो कि ये इस एपिसोड के बाद से अगला जो दशक है, अगला जो नेक्स्ट डेकेड है 1990 के बाद, वो सेट हो जाता है। अब यहाँ पर शुरुआत होती है क्योंकि अब चीजें बिल्डअप हो चुकी हैं। फाइनली यहाँ पर अब हिंदूज के ऊपर जो जो माइनॉरिटी पंडित्स हैं उनके ऊपर हमला स्टार्ट होता है धीरे धीरे। और फाइनली आप देख सकते हो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये मैं 1989 की ही बात कर रहा हूँ अभी, ठीक है। तो सितंबर 13 को यहाँ पर जो जो बीजेपी लीडर हैं टीका लाल टपलू, उनको मार दिया जाता है, शॉर्ट डेड। उसके बाद एक और जो रिटायर्ड जज थे, और ये जज वही थे, आपको याद होगा मैंने बताया मकबूल भट्ट को जो फांसी की सजा दी गई थी ना, वो इन्हीं रिटायर्ड जज ने दिया था, नील का नीलकांत गंजू, और उनको भी यहाँ पर मार दिया जाता है पॉइंट ब्लैंक पर, कहाँ पे, जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट के बाहर। आप सोच के देखिए फोर्थ नवंबर को, ये 1989 की ही बात चल रही है। और उसी समय दिसंबर 27 को एक और जर्नलिस्ट लॉयर हैं, उनको भी शॉर्ट डेड, मतलब लगातार किलिंग स्टार्ट हो जा रही हैं। और हिट लिस्ट ऑफ पंडित्स जो है वो लगातार सर्कुलेट होते रहते थे कि इसको मारना है, उसको मारना है। तो ये जो पूरे लिस्ट थे ना वो लगातार सर्कुलेट हो रहे थे। और जाहिर सी बात है अगर इस तरह की चीजें होंगी तो कोई भी जो कम्युनिटी है क्या वो अपने आप को सेफ फील करेगी? नहीं करेगी। और अचानक से पैनिक जैसा माहौल हो गया पूरे पंडित, जो कश्मीरी पंडित की जो कम्युनिटी है उनके अंदर। और एक तो ऐसा मोड़ भी आया कि एक लोकल न्यूज़पेपर था जिसमें यहाँ पर हिजबुल मुजाहिदीन, हिजबुल जो मुजाहिदीन है उनका ऐड आ गया, इश्तहार आ गया उसके अंदर, और उन्होंने उसके अंदर एक प्रकार से वार्निंग दे दी पंडित को, जल्दी से कश्मीर को खाली कर दो तुम। अब आता है वो भयानक रात, नाइट ऑफ जनवरी 1990, मैंने आपको जो बताया। तो वहां पर अगर आप देखोगे ना तो अगेन यहां पर जो फारूक अब्दुल्ला की सरकार है वो तब तक डिसमिस हो चुकी है, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट से पूरी तरह से हटा दिया और गवर्नर रूल इंपोज कर दिया था तब तक, ठीक है। और कई सारे जो लोग हैं एमिनेंट कश्मीरी पंडित्स हैं, उन्होंने लिखा है इसके बारे में कि उस समय हो क्या रहा था। नाइनटीन्थ जनवरी को अगर आप देखोगे ना तो लगातार अलग अलग मॉस्क से, मस्जिदों से लाउड स्पीकर पर बयान दिए जा रहे थे, स्लोगन्स दिए जा रहे थे, और यहाँ पर जितने भी कश्मीरी पंडित्स हैं उनको धमकी दी जा रही थी कि आप कश्मीर को तुरंत रातों रात खाली कर दो। ये मैं 19 जनवरी 1990 की ही बात कर रहा हूँ। वहाँ पर पाकिस्तान के सपोर्ट में नारे दिए जा रहे थे उस समय, और जो इस्लाम, जो सुप्रीमेसी है उस इस्लाम है वो बात कही जा रही थी, हिंदुज्म के अगेंस्ट बात हो रहा था। ये ज़्यादातर आप देखो ना पूरा डॉक्यूमेंटेड है, Kashmiri Pandits के द्वारा ये लिखा गया है। ये 19 जनवरी 1990 को हुआ था, तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन हो जाता है। कश्मीर पंडित जो कम्युनिटी है वो उसके बाद से कश्मीर को छोड़ना स्टार्ट कर देती है। आप खुद सोच के देखो, हर तरफ से बयान आ रहे हैं, नारे लग रहे हैं कि कश्मीर को खाली करो। और ट्वेंटियथ जनवरी से, मतलब अगले दिन से ही आप देखिए, जो पहला बैच है Kashmiri Pandits का वो वैली को छोड़ने के लिए तैयार हो गया और वो लोग जम्मू की तरफ मूव कर गए। फिर उसके बाद भी कई सारे ऐसे जो पंडित थे जिनको लगा कि नहीं सिचुएशन बेहतर हो जाएगा, क्योंकि आप समझिए ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई 30-40 साल से Kashmiri Pandits वहां पर रह रहे हैं। वहां पर भाई भाईचारा का रिश्ता था, मुस्लिम्स हों हिंदूज हों कोई भी हो, ऐसा कभी कम्युनल टर्न हुआ नहीं था और कई दशकों से वो लोग रह रहे थे वहां पर, सेंचुरीज से रह रहे थे एक साथ। तो उनको लगा कि नहीं चीज़ें इंप्रूव होंगी, लेकिन जिस तरीके से पंडित की लगातार फिर हत्या होने लगी ट्वेंटी जनवरी के बाद भी, उसके बाद फाइनली कोई भी वहां पर रहना नहीं चाहता था और मार्च और अप्रैल में वापस से एक बड़े बड़ा जो वेव है वो वहां से जाने लगा। और ये जो पूरा सिचुएशन हुआ था ना, इसी को बेसिकली एक प्रकार से कहा जाता है exodus, exodus of Kashmiri Pandits. और उस समय एक और इंसिडेंट हुआ था, वो भी मैं आपको बताना चाहता हूं, उसको कहा जाता है गौकडल ब्रिज मैसेकर। इसमें हुआ क्या था ना कि यहाँ पर कई सारे जो कश्मीरी मुस्लिम्स हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे थे पंडित्स के खिलाफ, ठीक है, तुरंत जाओ यहाँ से, आप खाली करो इस सबको। तो वहां पर एक इंसिडेंट ये हो गया, जो सीआरपीएफ है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो है, उन्होंने 160 कश्मीरी मुस्लिम्स को जो है उनके ऊपर गोली चला दी, उनकी मृत्यु हो जाती है। और इस तरह का जो कुछ आपको जो तस्वीर है, इस तरह का कई सारे लोगों ने इसको रिप्रेजेंट किया था इसके माध्यम से कि देखिए यहाँ पर कफन है नदी के नीचे, यहाँ पर आप देख रहे हो जो है, ठीक है। तो ये गौकडल ये इंसिडेंट हुआ था जो कि पूरे इतिहास में, कश्मीर के इतिहास में काफ़ी बड़ा मैसेकर भी बताया जाता है इसको। तो जो दोनों इवेंट हुए थे, यहाँ पर मुस्लिम्स मारे गए थे और जो पूरा Exodus हुआ था ये तो पूरा चल ही रहा था, आपको पता है। दोनों इवेंट विद इन 48 आवर्स जो है, इसको दोनों कम्युनिटी एक्सेप्ट करने के लिए दो, दूसरे के पेन को उस समय नहीं समझ रही थी और आज भी कुछ वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। जहां तक नंबर्स की बात है, कितने लोग गए, कितने की मृत्यु हुई, तो अगेन ये भी, इसको भी लेकर डिबेट है काफी हद तक, लेकिन ज्यादातर जो बताया जाता है कि उस समय 1990 के पहले अगर आप देखोगे तो 75,000 से ज्यादा कश्मीरी पंडित की फैमिलीज, मैं, मैं नंबर ऑफ पीपल की बात नहीं कर रहा हूं, जो नंबर ऑफ फैमिलीज है वो वहां पर रहती थी और उसमें से 70,000 से ज़्यादा बताया जाता है कि 1990 से लेकर 1992 के बीच में उन्होंने कश्मीर को छोड़ दिया था और ये 2000 तक चलता रहा जबकि, ठीक है। और जहां तक मृत्यु की बात है तो जो संगठन है आपका कश्मीरी पंडित संघर्ष समिति, उनका ये कहना है कि 1990 से 2011 के बीच में करीब 399 लोगों की मृत्यु हुई, ज़्यादातर 1989 और 90 के बीच में ही हुई थी, 400 के आसपास। और करीब 800 फैमिलीज ऐसी हैं जो पिछले 3 दशक से बनी हुई हैं। जी हाँ, पिछले 30 साल से करीब 800 फैमिलीज हैं जो अभी भी वहां पर आपको देखने को मिलेगी। अब जैसे भी रह रही हैं लेकिन रह रही हैं।
अब ये सब कुछ जो है इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना है, रोल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन अगर कारगर होगा, अगर सही से होगा तो चीज़ें कुछ हद तक इंप्रूव भी हो सकती हैं। तो वहां पर कई लोग क्वेश्चन लगातार कर रहे थे कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर सवाल खड़ा होता है। स्पेशली यहाँ पर जो जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर तुरंत अभी बनकर आए थे, मैंने आपको बताया ना कि फारूक अब्दुल्ला को हटा दिया गया था और फिर तुरंत रातों रात यहाँ पर एक जो गवर्नर है जगमोहन, उनको भेजा गया और वो 19 जनवरी को ही पहुंचे थे जब ये चीज़ें स्टार्ट हुई थी। और कई सारे जो कश्मीरी मुस्लिम्स हैं उनका एक व्यू ये भी है कि कहीं ना कहीं ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एनकरेज किया था एक प्रकार से कि वो पंडित वैली वो भी छोड़कर चले जाएं ताकि इसको एक कम्युनल कलर दिया जा सके किसी प्रकार से, ठीक है। तो कम्युनल, ऐसा कश्मीरी मुस्लिम्स का कहना है। लेकिन कश्मीरी जो हिंदूज हैं उनका दूसरा व्यू है, उनका कहना है कि नहीं, जो कश्मीरी मुस्लिम्स हैं उनकी वजह से हमें वहां से जाना पड़ा था और कई सेंचुरी से जो वो एक साथ रह रहे थे वो फाइनली क्योंकि इस्लामिज्म, फ्रेंजी जो इस्लामिज्म है उसमें लोगों लोगों को काफ़ी बिलीव हो गया और फाइनली इसकी वजह से लोग दूसरे साइड जाने लग गए और उनको वहाँ से छोड़ के जाना पड़ गया। जो जो ट्रूथ है कहीं ना कहीं बताया जाता है दोनों के बीच में। अब जो भी है, मैं तो आपको जो भी फैक्ट्स हो रहा है, जो भी कुछ हुआ था वही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इनफैक्ट यहाँ पर एक और काफ़ी सीनियर ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के अंदर वजाहत हबीबुल्ला, उनके द्वारा काफ़ी कुछ बताया गया है इस पूरे एपिसोड के बारे में। जैसे उनका ये कहना था कि मार्च 1990 में, मतलब कि जनवरी बीत चुका था, वो जो 19 जनवरी का एपिसोड था बीत चुका था। फिर यहाँ पर उनका ये कहना था कि वो बेसिकली अगर आप देखोगे ना तो अनंतनाग के अंदर ही पोस्टेड थे स्पेशल कमिश्नर। तो उनका कहना था कि बहुत सारे लोग उनके ऑफिस के बाहर आए, कई सारे जो कश्मीरी मुस्लिम्स हैं बाहर आए और वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आखिरकार पंडित छोड़कर क्यों जा रहे हैं, आप प्लीज उनको रोको यहाँ पर। क्योंकि कई सारे कश्मीरी मुस्लिम्स का ये भी कहना था कि अगर इसी प्रकार से पंडित जाते रहे तो एक प्रकार से जो आर्मी है उनको फ्री हैंड मिल जाएगा और वो लोग लगातार कश्मीरी मुस्लिम्स के ऊपर हमला करने लगेंगे कि क्योंकि यहाँ पर कश्मीरी मुस्लिम्स की वजह से कश्मीरी हिंदू छोड़कर जा रहे हैं। हबीबुल्ला का ये भी कहना था कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर अगर आप देखो तो जिस प्रकार से मस्जिद के अंदर नारे दिए जा रहे हैं, थ्रेट्स दिए जा रहे हैं कि कि कश्मीरी हिंदूज को, पंडित्स को मार दो यहाँ पर, तो जाहिर सी बात है क्या कोई रुकेगा। उन्होंने यही कहा लोगों को कि क्या कोई रुकेगा यहाँ पर। तो बेसिकली वो यही कह रहे थे कि कश्मीरी मुस्लिम को ये बता रहे थे कि आप सिक्योर फील कराइए, आप नारे मत दीजिए, आप धमकी मत दीजिए पंडित्स को, तभी तो वो रुक पाएंगे, अदरवाइज नहीं रुक पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो जो ये ऑफिशियल हैं वजाहत हबीबुल्ला, उन्होंने गवर्नर को भी रिक्वेस्ट किया था जगमोहन को कि आप प्लीज़ एक टेलीकास्ट करिए, लाइव लोगों से बात करिए, पंडित्स को बोलिए कि आप सिक्योर हैं, मत छोड़कर जाइए कश्मीर को। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि उनकी तरफ से भी कोई बड़ा अनाउंसमेंट नहीं आया, बस एक छोटा सा अनाउंसमेंट ये आया था कि जो पंडित्स हैं उनकी सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए रेफ्यूजी कैंप्स वगैरह खोल दिए गए हैं, तो जो लोग सिक्योर फील नहीं कर रहे हैं वो रेफ्यूजी कैंप्स में जा सकते हैं और वहाँ पर उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी। बस इतना ही था। और जो लोग सर्विस में हैं, जो गवर्नमेंट सर्विस में हैं, वो बाहर जाना चाहते हैं कश्मीर के, वो जा सकते हैं और उनकी सैलरी लगातार पे होती रहेगी। तो एक प्रकार से इल्ज़ाम ये भी आया कि एडमिनिस्ट्रेशन इस चीज़ को बढ़ावा भी दे रही है रदर दैन उसको रोकने के लिए।
इनफैक्ट सरकार ने तो जो ट्रांसपोर्टेशन है उसको भी ऑर्गेनाइज किया था ताकि जो पंडित्स हैं वो जम्मू तक जा सकें, श्रीनगर से जम्मू सेफली पहुंच सकें। अब यहाँ पर तो आई होप कि ये सारा एपिसोड हर एक चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। फाइनली क्वेश्चन आता है रिटर्न का, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रश्न है, आज के डेट में भी इसकी काफ़ी चर्चा होती है। तो जैसे जैसे क्या हुआ है ना, आज तक जिस तरह से मिलिटेंसी बढ़ती गई बढ़ती गई, अभी भी यही सब हमें देखने को मिल रहा है। पूरी तरह से हम कह नहीं सकते हैं कि सिक्योर है, अभी भी माहौल थोड़ा सा प्रॉब्लम लगता है। तो जो रिटर्न है Kashmiri Pandits का वो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल तो नहीं, मतलब बहुत मुश्किल लगता है कि वो वापस के क्या वो रिटर्न जा पाएंगे। और जैसे जैसे कश्मीर से लोग निकलकर जम्मू में जाने लगे तो ज़्यादातर जो मिडिल क्लास जो कम्युनिटी है ना, वो अगर आप देखोगे तो वो अपने आप को वही कैंप्स वगैरह में पाई गई, क्योंकि सरकार ने इंतजाम कर रखा था। तो फिल्दी कैंप्स थे, अच्छा नहीं था वो जिस अच्छे से रह रहे थे कश्मीर के अंदर। और एक काफ़ी मतलब पंडित कम्युनिटी अगर आप देखोगे ना तो काफ़ी वेल्दी कम्युनिटी के तौर पर देखा जाता है, काफ़ी पैसा वगैरह हुआ करता था उनके पास। और जिनके पास जो मीन्स वगैरह थे वो देश के अलग अलग हिस्से में चले गए, कोई दिल्ली आ गया, पुणे, मुंबई, अहमदाबाद और जयपुर, लखनऊ भी चले गए, कुछ लोग बाहर भी चले गए भारत के। और कई सारे टाउनशिप्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। जम्मू के अंदर यहाँ पर जगती जो है टू रूम टेनेमेंट्स है, वहाँ पर वो बनाया गया आपका, चार हज़ार से पाँच हज़ार फैमिलीज़ रहती हैं वहाँ पर अभी भी। और एडिशनली अगर आप देखिए तो जो फैमिलीज़ हैं उनके लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर जम्मू के आउटस्कर्ट्स वगैरह में कई जगह जो होम्स वगैरह हैं वो बनाने की यहाँ पर कोशिश की है। लेकिन लेकिन आपको समझना है कि वो कश्मीर वापस नहीं आ पाए हैं। गवर्नमेंट की जहाँ तक बात है तो सक्सेसिव सेंटर में, स्टेट में बहुत सारी गवर्नमेंट आई हैं, स्पेशली सेंटर में ही गवर्नमेंट जो आई है उन्होंने कई बार प्रॉमिस किया है, और अभी भी जो बीजेपी गवर्नमेंट है वो अभी भी कहती है कि हम यहाँ पर उनके रिटर्न के लिए इंतजाम करेंगे। तो उन्होंने प्रॉमिस तो किया है, लेकिन ये जस्ट एक इंटेंशन के तौर पर ही रह गया। जो ग्राउंड सिचुएशन है वहाँ पर अभी भी इंप्रूव नहीं हो पाई है। और पिछले दो दशक में अगर आप देखो तो जो भी कश्मीर वैली के अंदर कुछ बनाने की कोशिश भी की गई है तो अगेन वो उस टाइप का स्ट्रक्चर है, जैसे कि एक स्ट्रक्चर बना दिया वहाँ पर, लोगों को बोला आप आओ रहो, और पूरा वायर वगैरह वहाँ पर लगा हुआ है, तो एक नॉर्मल लाइफ नहीं जी पाएगा कोई। तो कश्मीर पंडित को भी लगता है जो 1990 में हम जो छोड़ कर गए थे वैसा कश्मीर अब नहीं रहा। पहले जो हुआ करता था सिक्योर फील करते थे, अब नहीं है। अब सिक्योरिटी में आपको रहना पड़े तो क्या ही रह रहे हैं फिर आप, राइट। तो वैसा वाला सिचुएशन है। और जो लेटेस्ट एपिसोड अगर आप देखो 2019 में सरकार ने आर्टिकल 370 एब्रोगेट किया था और इसको लेकर Kashmiri Pandits काफ़ी खुश हुए थे। तो उनको भी कहीं ना कहीं लग रहा था एक रिवेंज टाइप का कि तीन दशक पहले जो उनके साथ हुआ था वो एक रिवेंज है एक प्रकार से, तो स्पेशल स्टेटस हटा दिया गया। लेकिन जहां तक बात है उनके रिटर्न की, जैसा मैंने बताया वो अभी भी बहुत दूर है। देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होगा, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो हालत था, जो सिचुएशन था, जो भी फैक्ट थे वही मैंने यहाँ पर बताने की आपको कोशिश की है। बाकी ये फिल्म वगैरह आ रही है, आप चाहो तो डेफिनेटली देख सकते हो। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पर आप क्या बता सकते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन है जम्मू कश्मीर का वो किसके द्वारा फ्रेम किया गया था? जी हाँ, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़िए। किसके द्वारा फ्रेम किया गया था जम्मू कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशन? और इसका राइट आंसर आपको जैसा मैंने बताया मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, simply use my code Ankit thirty three, क्यों यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.